In re remarks by high court जज Karnataka during court proceedings. इस केस में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने स्वतः संज्ञान लिया और स्वतः संज्ञान लेते हुए कर्नाटक हाई कोर्ट के जस्टिस श्री शानंद ने जो बंगलुरु के मुस्लिम मेजॉरिटी आबादी के उस इलाके को पाकिस्तानी इलाका कहा, उस टिप्पणी पर स्वतः संज्ञान लेते उनको इस तरह के पब्लिक कमेंट से, पर्सनल कमेंट से बचना चाहिए। कर्नाटक हाई कोर्ट के जस्टिस ने एक महिला वकील के विरुद्ध भी लैंगिक असंवेदनशील टिप्पणी की थी, इसका भी संज्ञान चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने लिया। और यह बहुत ही एप्रिसिएशन की बात है कि भारत के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो वर्तमान में है वो वाकई विद्वान हैं और एक्टिव हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि अब समय आ गया है कि इस संबंध में एक दिशा निर्देश स्पष्ट तौर पर दिया जाए और एक गाइडलाइन बनाया जाए कि जुडिशियल प्रोसीडिंग्स के दौरान जो जजेस हैं उन्हें इस तरह की अनुचित टिप्पणी, ऐसी टिप्पणी जो किसी कम्युनिटी को, किसी रिलीजन को या पर्सनल किसी की डिग्निटी को आघात पहुंचाती हो, इससे बचना चाहिए। इस संबंध में दिशा निर्देश स्पष्ट तौर पर जारी करने का समय आ गया है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट के एक जस्टिस ने भी जो कमेंट किया था कि अगर ऐसा होगा तो बहुसंख्यक आबादी अल्पसंख्यक हो जाएगी, इस टिप्पणी को भी स्वतः संज्ञान लेते हुए हटा दिया, डिलीट कर दिया। मगर क्या सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के इस निर्देश, आदेश का कोई प्रभाव और भी जजेस पर पड़ रहा है? क्या कोई अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा रही है?
जब तक किसी जज को टर्मिनेट नहीं किया जाएगा या उसके खिलाफ इंक्वायरी सेटअप नहीं की जाएगी या डिसिप्लिनरी एक्शन नहीं लिया जाएगा और एक एग्जाम्पल नहीं दिया जाएगा, तब तक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट या chief justice of India apology देते रहेंगे और इसी तरह निर्देश देते रहेंगे, गाइडलाइंस देते रहेंगे, मगर उसका कोई खास असर, मगर वो गाइडलाइंस का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अभी बरेली के एक फास्ट ट्रैक कोर्ट ने इन सारे निर्दोषों के बावजूद भी और honourable supreme court chief justice of India के डायरेक्शन के बाद भी इस तरह की टिप्पणी किया जो कि बहुत ही अनुचित है। और वह टिप्पणी जो बरेली फास्ट ट्रैक कोर्ट के एक जज ने दिया, वो अमर उजाला में 1 अक्टूबर 2024 को पब्लिश हुई है। और इधर हमको कहने में कोई हेजिटेशन नहीं है कि काफी दिक्कतें जुडिशियल इंस्टीट्यूशंस में आई हैं और ये जो पॉलिटिकल वायरस है इसको judiciary में इंटर न करने दिया जाए। Thank you very much.